अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapanacademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के कहकशां बुक का चैप्टर नंबर टेन, जिसका नाम है Ibrahim saqqah। ठीक है, दस नंबर चैप्टर का क्या नाम है? Ibrahim saqqah। और ये जो चैप्टर है ये एक अफसाना है यानी कि कहानी है। और इस चैप्टर के राइटर यानी कि मुसन्निफ़ कौन है? तो मुसन्निफ़ है salam bin razzaq। ठीक है, क्या नाम है मुसन्निफ़ का, राइटर का? salam bin razzaq, याद रखना है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले राइटर के बारे में पढ़ लेते हैं, क्योंकि हम लोग हमेशा इसी तरह ना करते हैं, सबसे पहले राइटर यानी कि मुसन्निफ़ के बारे में पढ़ते हैं, फिर चैप्टर को पढ़ते हैं। बिल्कुल उसी तरह हम लोग आज भी करेंगे। इस चैप्टर के राइटर salam bin razzaq के बारे में थोड़ा जान लीजिए, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी भी है। ठीक है, तो salam bin razzaq की पैदाइश यानी कि उनका जन्म हुआ है पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को, याद रखिएगा डेट। कहाँ पर? तो महाराष्ट्र में। पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को महाराष्ट्र में salam bin razzaq की पैदाइश हुई है, यानी कि उनका जन्म हुआ है। आगे बढ़िए, बम्बई के एक स्कूल में पैंतीस बरस तक उस्ताद रहे, फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में वो सबकदोश हो गए। ठीक है, मुंबई के एक स्कूल में वो पैंतीस साल तक वो उस स्कूल के क्या रहे? टीचर रहे। ठीक है, और उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में उस स्कूल से उनका क्या हो गया? सबकदोश हो गया, यानी कि रिटायर रिटायरमेंट हो गया उनका, रिटायर हो गए उस स्कूल से। ठीक है, आगे बढ़िए, उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में उनका पहला अफसाना शाये हुआ। ठीक है, जो उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में salam bin razzaq का जो है ना सबसे पहला अफसाना यानी कि कहानी प्रकाशित किया गया, शाये हुआ। ठीक है, और यहाँ पर एक चीज़ मैं आप लोगों को salam bin razzaq के बारे में बता दूँ कि salam bin razzaq जो है वो उर्दू तो जानते ही है, उनके उसके साथ साथ इनको हिंदी और मराठी लैंग्वेज से भी ताल्लुक़ है। ठीक है, क्योंकि बहुत से ऐसी किताबें हैं जो मराठी में लिखी हुई है और मराठी से उर्दू में ट्रांसलेट करने का काम salam bin razzaq किए हैं। ठीक है, तो इन, इनका क्या है, मराठी से भी ताल्लुक़ है। उसके बाद से salam bin razzaq हिंदी की कई किताबें लिखे हैं। ठीक है, तो हिंदी और मराठी भी जानते हैं। ठीक है, आगे बढ़िए, salam bin razzaq के कुछ अफसानवी मजमुए यानी कि अफसाना यानी कि कहानी का किताब। ठीक है, कहानी का किताब आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि देखिए नंगी दोपहर का सिपाही जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हो गया। ठीक है, ये कहानी के किताब का नाम है। मुआबर जो है उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ। शिकस्ता बूतों के दरमियान जो कि दो हज़ार एक में प्रकाशित हुआ। और सबसे ज़्यादा जो किताब फेमस हुआ था वो था शिकस्ता बूतों के दरमियान। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा फेमस किताब है salam bin razzaq का। ठीक है, अभी जो आप लोग चैप्टर पढ़ेंगे ना Ibrahim saqqah, ये भी इस किताब का ही कहानी है। शिकस्ता बूतों का दरमियान जो ये कहानी का किताब है, इसी कहानी के किताब का ये कहानी है Ibrahim saqqah. ठीक है, तो ये याद रखना है। और ये किताब कब प्रकाशित हुआ था? तो दो हज़ार एक ईस्वी में, ये याद रखना है। आगे बढ़िए, दो हज़ार चार में शिकस्ता बूतों के दरमियान किताब के लिए उन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड, साहित्य अकादमी इनाम से सरफराज किया गया। ठीक है, दो हज़ार चार में क्या हुआ, शिकस्ता बूतों के दरमियान यही किताब लिखने की वजह से जो कहानी का किताब salam bin razzaq लिखे थे शिकस्ता बुतों के दरमियान, इसी किताब लिखने की वजह से उनको क्या मिला, इनाम मिला, साहित्य अकादमी इनाम। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का salam bin razzaq के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए जरा इस चैप्टर को समझते हैं। वैसे ये चैप्टर देखा जाए तो बहुत ही लंबा, कम से कम दस पंद्रह पेज का है, ठीक है, और इतना लंबा चौड़ा मैं आप लोगों को बताऊंगी कहानी तो बहुत लंबा वीडियो भी बन जाएगा। तो मैं आप लोगों को शॉर्टकट बताऊंगी, बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा आप लोगों को। जो भी इस चैप्टर में कहानी जो लंबा चौड़ा कर कर बताया गया उसको मैं शॉर्ट कर कर बता दूंगी और आप लोगों को बेहतर तरीके से समझ में आएगा। ठीक है, अब ज़रा इस चैप्टर को समझते हैं। देखिए ये जो चैप्टर है ये रेगिस्तानी इलाकों के बारे में बताया गया इस चैप्टर में। इसमें जो कहानी है वो रेगिस्तानी इलाकों का है और मतलब एक बार की बात है कि salam bin razzaq जो है, यानी कि राइटर जो है, मुसन्निफ़, इनको अफसाना निगार भी बोल सकते हैं क्योंकि अफसाने को ये खुद लिखे हैं। ठीक है, तो जो राइटर हैं वो मुसन्निफ़, वो गए रहते हैं वही रेगिस्तानी इलाके के गांव में। गांव का क्या नाम रहता है, धोरन गांव का नाम रहता है, याद रखिएगा धोरन। रेगिस्तानी इलाके का एक गांव रहता है धोरन। धोरन गांव के एक स्कूल में salam bin razzaq गए रहते हैं इंस्पेक्टर के तौर पर उस स्कूल का मुआयना करने के लिए। तो जब salam bin razzaq उस स्कूल में जाते हैं तो वो वही स्कूल रहता है जिस स्कूल में salam bin razzaq जो है पच्चीस साल पहले एक टीचर हुआ करते थे और उस स्कूल के उस वक्त हेडमास्टर हुआ करते थे जिनका नाम था अब्दुल रब। ठीक है, तो पच्चीस साल के बाद जो है salam bin razzaq उसी स्कूल में इंस्पेक्टर के तौर पर आए हैं, पच्चीस साल पहले जबकि वो एक टीचर हुआ करते थे। तो जब वो पच्चीस साल के बाद इंस्पेक्टर के तौर पर आए हैं तो देख रहे हैं कि पूरा माहौल चेंज है, स्कूल भी चेंज हो चुका है, जो धोरन गांव का माहौल है वो भी बदला बदला दिख रहा है। ठीक है, तो वहाँ के माहौल को देखकर अब उनको आ, salam bin razzaq को पहले पच्चीस साल पहले की कहानी याद आती है जो कि वो इस चैप्टर में बताए हैं। ठीक है, तो अब मैं आप लोगों को पच्चीस साल पहले लेकर जाती हूँ। ठीक है, जब जब salam bin razzaq जो थे वो इस स्कूल के टीचर हुआ करते थे, तब की बात, मतलब तब की कहानी इस आप लोगों को मैं बताने जा रही हूँ। ठीक है, तो देखिए वो जो इलाका था धोरन गांव का, अब मैं पच्चीस साल पहले की कहानी बता रही हूँ, ठीक है, याद रखिएगा। तो धोरन गांव का जो इलाका था वो मतलब रेगिस्तानी इलाका था। ठीक है, तो वहाँ में मतलब जहाँ पर रेगिस्तानी इलाका होता है ना वहाँ पर पानी की कमी रहती है। तो एक इंसान को मुकर्रर कर दिया जाता है, उसकी ड्यूटी दे दी जाती है कि तुमको सभी लोगों को पानी पिलाना है। ठीक है, तो जो पानी पिलाता है ना उसको बोला जाता है साक़ी। क्या बोला जाता है, साक़ी। ठीक है, तो वहाँ पर धोरन गांव के एक इलाके में एक इंसान को मुकर्रर कर दिया गया था, ड्यूटी दे दी गई थी कि तुमको पानी पिलाना है। और वो जो साक़ी था, वो जो इंसान था, वो ibrahim saqqah था। ठीक है, ibrahim saqqah नाम का जो इंसान था यही सभी लोगों को पानी पिलाया करता था। इसकी ड्यूटी हो गई थी कि सभी लोगों को पानी पिलाना है। ठीक है, तो ये जो ibrahim saqqah नाम का साकी था जो कि सभी लोगों को पानी पिलाया करता था, ठीक है, ये बहुत ही गरीब था और चौथी क्लास का स्टूडेंट था, मतलब चार क्लास तक ही पढ़ा था, फोर्थ क्लास तक, ठीक है। और बहुत ही शरीफ था ये, उसके साथ साथ ही बहुत ज़्यादा खुददार था, मतलब खुद की कमाई पर ये खाना चाहता था, ये नहीं चाहता था कि कोई और उसको दे खाने के लिए, ठीक है, ये खुद की मेहनत कर कर कमा कर ये खाना चाहता था, ठीक है। तो salam bin rajjak जो थे वो अक्सर ibrahim saqqah से मिल लिया करते थे, अपने घर भी बुला लिया करते थे खिलाने के लिए, ठीक है। तो ibrahim saqqah जाता भी था, मतलब मुलाकात होती रहती थी salam bin rajjak और ibrahim saqqah से, ठीक है। तो ऐसे मुलाकात होती रही। तो एक दिन जब मुलाकात हुई ibrahim saqqah से salam bin rajjak की, तो वो लोग बातें करने लगे और बातों बातों में ibrahim saqqah बोल दिया कि मुझे शेर व शायरी भी आती है, मैं शायरी भी करता हूँ, ठीक है। तो salam bin rajjak जो है वो बोले कि अच्छा तुम्हें शायरी भी आती है, चलो गा कर सुनाओ, कहकर सुनाओ, शायरी तो मतलब अर्ज़ कीजिए, ठीक है। तो ibrahim saqqah जो है वो सुनाया शायरी, तो उसकी शायरी से सुनकर जो है ना salam bin rajjak को लग गया कि हाँ इस इंसान के अंदर भी दर्द है, वो जज्बात है जिसको वो बयान नहीं कर पा रहा है, ठीक है। और ये सही बात रहता है, ibrahim saqqah जो है ना वो अपने गांव के बेदार खां देशमुख की बेटी से मोहब्बत कर बैठता है, ठीक है, ibrahim saqqah। अब वो जो बेदार खां देशमुख रहता है वो उस गांव का सबसे अमीर, सबसे बड़ा इंसान रहता है, और ये जो ibrahim saqqah जो रहता है ये बहुत ही गरीब, एक पानी पिलाने वाला इंसान रहता है। तो आप ही बताइए कहाँ बेदार खां देशमुख की लड़की, यानी कि बेदार खां देशमुख जो कि उस गांव का सबसे बड़ा और अमीर इंसान था, और कहाँ ibrahim saqqah जो कि एक पानी पिलाने वाला गरीब और चौथी क्लास फेल स्टूडेंट था। तो क्या ibrahim saqqah से बेदार खां देशमुख की लड़की की शादी होती? नहीं होती, ठीक है। और इसी गम में ibrahim saqqah हमेशा इसी गम में डूबा रहता था, वो अपने जज्बातों को, अपने दर्द को बयान नहीं कर पा रहा था, जो कि इसकी शेर व शायरी से झलक गया, दिख गया salam bin rajjak को, ठीक है। तो ये सही बात है, ibrahim saqqah और बेदार खां देशमुख की लड़की से ये शादी निकाह मुमकिन नहीं था, क्योंकि ये बहुत ही गरीब और बेदार खां देशमुख बहुत ही बड़ा और अमीर इंसान था, ठीक है। तो एक दिन उसी गाँव में, धोरन गाँव में शोर मचा कि बेदार खां देशमुख की लड़की का क्या हो गया है, मौत हो गया, इंतकाल हो गया है। अब बेचारी वो भी क्या करती, उसको भी ibrahim saqqah से ही शादी करनी थी। अब वो मजबूर होकर किसी से नहीं कह पा रही थी, तो वो अपने आप का ही गला घोट दी, मतलब अपने आप को ही मार डाली, खुदकुशी कर ली। तो उस गांव में चारों तरफ शोर मच जाता है कि बेदार खां देशमुख की बेटी का इंतकाल हो गया, उसकी मौत हो गई है। तो बेदार खां देशमुख की बेटी को लेकर जाते हैं लोग दफनाने के लिए, शेख साहब दफनाते हैं। तो पीछे से एक आदमी कंबल ओढ़े आता है और बोलता है कि ये लीजिए मिट्टी, मेरे तरफ से इस कब्र पर डाल दीजिएगा, ठीक है। तो शेख साहब लेकर डाल देते हैं मिट्टी। तो salam bin rajjak ध्यान से देखते हैं उस कंबल ओढ़े इंसान को, और वो जो कंबल ओढ़ा हुआ इंसान रहता है वो कोई और नहीं ibrahim saqqah ही रहता है, ठीक है। तो ibrahim saqqah ठंड से बहुत ज़्यादा काँप रहा होता है, लेकिन फिर भी वो आता है मिट्टी देने के लिए, ठीक है।
उसके बाद सभी लोग दफना कर चले जाते हैं, ठीक है, और उसके बाद से सभी लोग चले जाते हैं। लेकिन अगली सुबह क्या शोर मचता है गांव में कि बेदार खां देशमुख की बेटी के कब्र के ऊपर एक इंसान मरा पड़ा है, ठीक है। जब सभी लोग गए देखने के लिए कि कौन मर गया है, तो जाकर देखे कि वो को, कोई और नहीं, कौन है, Ibrahim saqqah है, जो कि बेदार खां देशमुख की बेटी के कब्र के ऊपर मरा पड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर Ibrahim saqqah जो है अपनी मोहब्बत की कुर्बानी देता है सिर्फ ऊंच नीच के भेदभाव की वजह से, ठीक है। तो इस चैप्टर में यही बताया गया है कि ऊंच नीच की जाति के भेदभाव की वजह से Ibrahim saqqah जो है ना वो अपने प्यार का, अपने मोहब्बत का गला घोटना ही मुनासिब समझता है, ठीक है। इसी के साथ आप लोगों का ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अब चलिए जरा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को समझ लेते हैं। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए जरा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है आप बताए से, यानी कि आप लोगों को बताना है। सबसे पहला सवाल है, salam bin razzaq को किस साल साहित्य अकेडमी इनाम से नवाजा गया? तो salam bin razzaq को दो हज़ार चार में साहित्य अकेडमी अवार्ड से नवाजा गया। तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। दूसरा सवाल है, किन दो ज़ुबानों के अदब से salam bin razzaq से अदबी ताल्लुक़ है? ठीक है, तो वो है हिंदी और मराठी, दो, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। तीसरा सवाल है, salam bin razzaq के तीन अफसानों के नाम लिखिए। salam bin razzaq का कोई तीन तो अफसाना का नाम लिख देना है। तो एक तो Ibrahim saqqah ही लिख दीजिएगा, दूसरा लिख दीजिएगा नंगी दोपहर, ये सिगश्ता बुतों के दरमियान, तीन ठो हो गया, कोई भी तीन ठो लिख देना है, ठीक है। चलिए चार नंबर सवाल है, किरदार सास चार अफसानों के उन्वानात और उनके लिखने वालों के नाम लिखिए, ठीक है। कोई चार अफसाना यानी कि कहानी का नाम लिख देना है उर्दू में और उसके लिखने वाले राइटर का नाम लिख देना है। तो एक Ibrahim saqqah लिख दीजिएगा, इसके राइटर है salam bin razzaq, ये हो गया। दूसरा इसके चैप्टर जो नाइन पढ़ाई थी क्या था वो, प्रॉमिस, प्रॉमिस चैप्टर लिख दीजिएगा। प्रॉमिस चैप्टर के राइटर कौन है, शफ़ी जावेद, ठीक है, उसका नाम लिख दीजिएगा। इस तरह कर चार ठो अफसाना का नाम लिख दीजिएगा। और चार ठो अफसाना मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। एक चैप्टर टेन है जो कि अफसाना है, चैप्टर नाइन भी अफसाना है, चैप्टर एट भी अफसाना है, चैप्टर सेवन भी अफसाना ही है। तो चारों अफसाना का नाम लिख दीजिएगा, उसके राइटर का नाम लिख दीजिएगा, हो गया जवाब। चलिए मुख्तसर गुफ्तगू यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें आप लोगों को चार पाँच सेंटेंस में आंसर लिखना होता है। सबसे पहला सवाल है, Ibrahim saqqah की तालीम कहाँ तक हुई थी? ठीक है, तो Ibrahim saqqah जो था, जो कि पानी पिलाने का काम करता था, वो चौथी क्लास तक तालीम हासिल किया था, चार क्लास तक पढ़ा था, ठीक है। तो दूसरा सवाल है, इब्राहिम किस से मोहब्बत करता था? ठीक है, इब्राहिम जो सक्का था ये किससे मोहब्बत करता था? तो बेदार खां देशमुख की बेटी से। चलिए तीसरा सवाल है, इस अफसाने में किसका किस गांव का किस्सा बयान किया गया है? तो इस अफसाने में धोरन गांव का किस्सा बयान किया गया है, ठीक है। चार नंबर सवाल है, अब्दुल रब और अब्दुल्ला भैंसा कौन थे? ठीक है, देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं, अब्दुल रब जो थे वो स्कूल के हेडमास्टर थे और अब्दुल्ला भैंसा जो थे वो सरपंच का बेटा था, ठीक है। चलिए पाँच नंबर सवाल है, अफसाना Ibrahim saqqah के खालिक कौन है और यह किस मजमूए से अख़ज़ किया गया है, ठीक है। ये जो अफसाना Ibrahim saqqah नाम का जो चैप्टर है, इस चैप्टर के लिखने वाले कौन है, तो वो है salam bin razzaq. और ये किस मजमूए से लिया गया है, किस किताब से लिया गया है ये कहानी, तो शिकस्ता बूतों के दरमियान नाम के मजमूए से ये कहानी लिया गया Ibrahim saqqah. बात क्लियर हो गई। चलिए अब बात आती है तफसीली गुफ्तगू की, यानी कि तफसील से लिखने वाले की बात, जिसमें आप लोगों को लंबा चौड़ा लिखना पड़ता है। चलिए सबसे पहला सवाल है, Ibrahim saqqah के मरकज़ी किरदार का सरापा बयान कीजिए। यहाँ पर जो Ibrahim saqqah नाम का चैप्टर है, इसका जो मरकज़ी किरदार है, मेन कैरेक्टर है, वो Ibrahim saqqah खुद है। तो Ibrahim saqqah के बारे में, उसके कैरेक्टर के बारे में आप लोगों को लंबा चौड़ा दस पंद्रह सेंटेंस में लिख देना है, ठीक है। दूसरा सवाल है, अफसाना Ibrahim saqqah के पेश नज़र salam bin razzaq की जज्बात निगारी पर रोशनी डालिए। यहाँ पर आप लोगों को जो अफसाना है Ibrahim saqqah, इस Ibrahim saqqah नाम के अफसाने के ज़रिए से आप लोगों को बताना है कि salam bin razzaq जो है वो किस तरह अपने कहानी में जज्बातों का इजहार करते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को लंबा चौड़ा दस पंद्रह सेंटेंस में लिख देना है। चलिए तीसरा सवाल है, Ibrahim saqqah की मौत किन हालात में हुई, तफसील से बताएं। Ibrahim saqqah की मौत किस हालात में हुई, मैं आप लोगों को बताई ही, उसी को लंबा चौड़ा कर कर आप लोगों को लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है, ठीक है। चार नंबर सवाल है, समाज के एक मामूली फ़र्द को मरकज़ी किरदार बनाकर salam bin razzaq ने कारी को अंदर से झिझोर दिया है, इस कौल की वजाहत करें, ठीक है। ये जो चैप्टर है Ibrahim saqqah, इस कहानी में जो एक मामूली किरदार है उसको मरकज़ी किरदार बनाकर, मेन कैरेक्टर बनाकर पढ़ने वाले को, कारी को क्या कर दिया गया, अंदर से झिझोर दिया गया है, ठीक है। इससे आप लोगों को क्या समझ में आता है, अपने हिसाब से ओवरव्यू करना है, दस पंद्रह सेंटेंस में लफ्ज़ों को सजाकर अपने हिसाब से लिखिएगा। चलिए पाँच नंबर सवाल है, अफसाना Ibrahim saqqah के वहदत तासर पर एक नोट लिखिए। ये भी बहुत सिंपल है, आप लोग खुद से भी लिख सकते हैं, एक नोट ही तो लिखना है। छः नंबर सवाल है, salam bin razzaq की अफसानवी ज़ुबान पर तबसरा कीजिए। अब यहाँ पर आप लोगों को बताना है salam bin razzaq की अफसानवी अफसाना निगारी पर कि वो जब कहानी लिखा करते हैं, अफसाना लिखते हैं, तो किस तरह से लफ्ज़ों को, किस तरह की ज़ुबान का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का chapter number ten question answer के साथ कंप्लीट। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।